श्री गनेशा यह नमहा, यह राशीफल चंद्राराशी पर आधारित है, चंद्रमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतारचड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिती लेकर आती है, और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प् मेरे नाम ला रहे हैं। आपको पारिवारिक सुक मिलेगा। पीता का सपोर्ट भी विशेश कर इस समय में आपको मिल रहा है। इस समय में आपके बिजनेस में उन्नती दिखेगी। आर्थिक स्तिती और मजबूती के और बढ़ेगी। उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते है। अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है। दामपत्ती जीवन में मधूरता रहेगी। घर में खुश्णुमा माहोल रहेगा। इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा। आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफी खुश रहेंगे। किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा। अच्छे समय का अच्छा फाइदा जरूर उठाए। आज आपको स्वास्त भी परिशान नहीं करेगा। पुरानी परिशानियों में भी सुधार दिखेगा। ये समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुक्त है। सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएगे। इस समय में सरकार की तरफ से मान पतिष्ठा मिल सकती है जो लोग राजनिती में हैं। उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा। इस समय अचानक से धन की प्राप्ती भी होने के योग बन रहे है। यानि जो लोग शेयर्स में इन्वेश करते हैं उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे हैं। हो सकता है कोई लकी डॉय या इनाम इसमें भी आपको कोई फायदा हो जाए। इस समय में आप काम करने के नए जरिय भी खोच पाएंगे। इस दिन आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी। यात्राओं के लिए भी ये समय अच्छा है। यात्रा पर जाते हैं तो यात्राई लाबकारी रहेगी। आपके बिजनेस के लिए प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते हैं तो वो आपको काफी लाबदाय करेगी। वहाँ से आपको धन कमाने का भी मोका मिल सकता है। निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है। इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, देली अक्टिविटी चुरू रखे, योगा करे, प्रानयाम करे, सुबे का टहलना जारी रखे, अपने डाएट पर ध्यान दे, खुद भी स्वस्त रहे और आपके अपनों को भी स्वस्त रखे। इस दिन लाल रंका इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। तो वीडियो आगे जरूर देखे। इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती, वह चीज़े हमारे चारो तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है। परंतु हम उसको नहीं देख पाते इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में लाकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं। दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तों ध्यान रखे, जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे. अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है. वहाँ पर उने रखे, साप सूत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हां, जो चीज़े हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर के उपर रख देते हैं। लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट ढालती है। इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें। साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वह जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। साथ ही दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अ इसे धनकी देवी मातालक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में च्रिड-शेडाहट होती है, और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े और खास बात है। हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है। जी हाँ वो अशुब माना जाता है। घर में मकडी का जाला होना अशुब हैं इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं। क्योंकि मकडी अपना जाल श खुशिया ला सकते हैं, तरक्य ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्षमी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद.